नमस्कार, आप देख रहे हैं ThePhulJhari का कल आज कल कार्यक्रम और आइए अब नजर डाल लेते हैं अब तक की बड़ी सुर्खियों पर। विक्रम वेधा से ऋतिक रोशन का फर्स्ट लुक उनके जन्मदिन पर होगा रिलीज। विकी कौशल ने कैटरीना कैफ के साथ एक महीने की शादी की सालगिरह मनाई, शादी के उत्सव से अनदेखी तस्वीर साझा की। कोरोना का कहर, ओमिक्रॉन के बाद अब आया डेल्टा क्रोन वेरिएंट, सरप्राइज में नया कोरोना वायरस संस्करण डेल्टा क्रॉन उभरा। बाईस साल बाद दिल्ली में जनवरी महीने के अंदर सबसे ज्यादा बारिश। देश की राजनीति में बड़ा बदलाव लाएगा पांच राज्यों का चुनाव, केजरीवाल ने कहा। यूपी विधानसभा चुनाव में पहले फेज के लिए उम्मीदवारों को लेकर bjp की बैठक आज। दिल्ली में कल बाईस हजार कोविड उन्नीस मामले दर्ज होने की संभावना है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, केजरीवाल ने कहा। pm modi बारह जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती पर पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। बारह जनवरी से शुरू होगी नीट पीजी काउंसलिंग, मंडाविया ने कहा। यूपी टेट पेपर लीक मामले में भाई का नाम सामने आने के बाद रश्मि वर्मा ने एम एल ए पद से इस्तीफा दिया। amit shah ने छब्बीस दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने के modi के फैसले का स्वागत किया। bjp सांसद वरुण गांधी कोरोना पॉजिटिव, तीन दिन से पीलीभीत में कर रहे थे चुनाव प्रचार। चन्नी केवल गांधी परिवार के अधीन, देश के संविधान के अधीन नहीं, भाजपा के गौरव भाटिया ने कहा। हिमंत बिस्वा ने ओवैसी की खिंचाई करते हुए कहा, ए I am am प्रमुख का भी कश्मीर में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के समान ही हश्र होगा। पंजाब में मुख्य चुनाव अधिकारी हुए कोरोना संक्रमित। congress सोच समझकर लेगी फैसला, जल्द जारी करेंगे उम्मीदवारों की सूची, नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा। केजरीवाल ने आप कार्यकर्ताओं को घर घर जाकर चुनाव प्रचार करने, कोविड उन्नीस प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए प्रोत्साहित किया। सपा ने चुनाव आयोग को चिट्ठी लिखकर यूपी सरकार के शीर्ष अधिकारियों को हटाने की मांग रखी। bjp से नहीं कर सकते मुकाबला, चुनाव आयोग छोटे दलों की करे मदद, वर्चुअल रैली को लेकर बोले akhilesh yadav. चीनी विदेश मंत्री ने की श्रीलंकाई प्रधानमंत्री के साथ वार्ता। चीन के शियान शहर में विरोध करने, लॉकडाउन की शिकायत करने पर दर्जनों गिरफ्तार। अनुराग ठाकुर ग्वालियर में बी एस एफ एकेडमी में दीक्षांत समारोह में शामिल हुए। कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू, कोविन ऐप पर कर सकेंगे आवेदन। टाटा स्टील ने मेडिकल टी एस अस्पताल में हिस्सेदारी बढ़ाकर इक्यावन फीसदी की। अब मुकेश अंबानी ने खरीदा न्यूयॉर्क का एक premium luxury hotel Mandarin Oriental, साथ ही इसकी कीमत नौ दशमलव आठ एक पांच करोड़ रुपए में एक रूम का चार्ज दस लाख से ज्यादा। राजधानी दिल्ली में रिकॉर्ड बारिश, आज भी बरसात का अनुमान। akhilesh yadav ने राम मंदिर को लेकर दिया बड़ा बयान, बोले दर्शन भी करेंगे, दक्षिणा भी देंगे। जम्मू कश्मीर के कुलग्राम में सुरक्षा बलों आतंकवादियों के बीच मुठभेड़।
बंगाल टेररिस्ट अरेस्ट में जे एम बी ने आतंकवादियों के नेटवर्क के विस्तार की रची थी साजिश, एन आई ए की चार्जशीट में हुआ खुलासा। कोरोना संक्रमण की चपेट में जयपुर के नब्बे इलाके, अस्पतालों में तेजी से बढ़ रही ऑक्सीजन सपोर्ट वाले मरीजों की संख्या। मेरे बेटे को सुल्ली डील्स में फंसाया जा रहा है, दिल्ली साइबर क्राइम के अधिकारियों से मिलेंगे ऐप बनाने वाले के पिता का कहना है। भारतीय युवा तकनीकी विकास में दुनिया का नेतृत्व करते हैं, वी मुरलीधरन ने कहा। महाराष्ट्र सरकार ने कोविड मानदंडों को संशोधित किया, ब्यूटी सैलून, जिम दस जनवरी से पचास प्रतिशत क्षमता पर काम करेंगे। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने नकली नोटों का कारोबार करने वाले अंतर्राष्ट्रीय सिंडिकेट का भंडाफोड़ किया, एक गिरफ्तार। राज्य congress का कहना है कि डिजिटल मोड के माध्यम से प्रचार नए डिजिटल पंजाब की ओर पहला कदम है। क्या फिर bjp का दामन थामने की तैयारी में है राजभर? bjp नेता के साथ बंद कमरे में हुई मीटिंग ने बढ़ाई सियासी अटकलें। लखनऊ में सपा ने चुनाव आयोग से यूपी सरकार में तैनात अधिकारियों को हटाने की मांग की। केरल में बेकाबू हुआ कोरोना, एक दिन में छह हजार दो सौ अड़तीस नए केस आए सामने। उत्तर प्रदेश में भी बढ़ी कोरोना की रफ्तार, सात हजार छह सौ पंचानवे नए मामले आए सामने, चार की मौत। नई दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट के अब तक चार जज कोरोना पॉजिटिव। अमेजन का नया दाव, फ्यूचर डील को सस्पेंड किए जाने के खिलाफ पहुंची N C L A T. Railway कार्यशाला में बासठ कर्मचारी कोविड नाइनटीन पॉजिटिव। दिल्ली एन सी आर के आसपास के इलाकों में लगातार बारिश। पश्चिमी यूपी से शुरू होकर पूर्वांचल की ओर बढ़ेंगे मतदान के चरण। ग्यारह जनवरी से पूर्वी भारत में पश्चिमी विक्षोभ के आने की संभावना, मौसम ने पीली और नारंगी चेतावनी जारी की। उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की तस्वीरों वाली राशन किट बांटने पर लगी रोक। सी ए पी एफ की पाँच सौ कंपनी संभालेंगी चुनावों में मोर्चा, पहले चरण के लिए यूपी में भेजी जाएगी एक सौ पचास कंपनियां। उत्तर प्रदेश में चुनाव की घोषणा के बाद कोरोना ने बढ़ाई चिंता, दो दिन में दोगुनी हुई संक्रमितों की संख्या, चौबीस घंटे में आए छह हजार चार सौ ग्यारह नए केस। प्रियंका गांधी ने की वर्चुअल रैली, इंदिरा गांधी और इस देश की प्रधानमंत्री को बताया अपनी प्रेरणा। स्कोडा कल लॉन्च करने जा रही है नौ एयरबैग समेत कई अच्छे फीचर्स वाली कार। दो हज़ार तेईस में हुंडई लॉन्च करेगी अपनी सब कॉम्पैक्ट एस यू वी, टाटा पंच को मिलेगी कड़ी टक्कर। जुल्म में साहिबजादों का दिखाया साहस बेजोड़, हर किसी को जानना चाहिए उनका सर्वोच्च बलिदान, कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा। यूपी के मुरादाबाद में बेटी से रेप करता रहा सौतेला पिता, चुप रही बिटिया, मकान मालिकिन ने खोला राज। यूपी इलेक्शन मामले में चुनाव के ऐलान के साथ ही सड़कों पर निकले डी एम और कमिश्नर, हटाए सियासी दलों के बैनर पोस्टर्स। भाजपा ने के एन कश्मी कोया को लक्षद्वीप का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री शिमला में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के साथ बर्फबारी का आनंद लिए। यूपी की जनता को इसी का इंतजार था ताकि bjp को सत्ता से निकाले, चुनावी तारीखों के ऐलान के बाद बोले अखिलेश।
कर्नाटक में कोरोना का कोहराम, चौबीस घंटे में बारह हजार नए केस। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने कहा, अभी लॉकडाउन का कोई इरादा नहीं, मास्क जरूर लगाएं। एक्सपो दो हज़ार बीस में दुबई में इंडिया पवेलियन ने देश में डेढ़ सौ करोड़ टीकाकरण का जश्न मनाया। गुजरात में इंडियन कोस्ट गार्ड ने दस पाकिस्तानी नागरिकों को वोट के साथ किया गिरफ्तार। गुरु गोविंद सिंह की जयंती पर हर साल छब्बीस दिसंबर को मनाया जाएगा वीर बाल दिवस, pm modi ने कहा। आदर्श आचार संहिता लागू होते ही उतरने लगे राजनीतिक पार्टियों के पोस्टर, एक्शन में लखनऊ नगर निगम। राष्ट्रीय राजधानी में बारिश के कारण दिल्ली की वायु गुणवत्ता मध्यम श्रेणी में संतोषजनक हुई। रात भर हुई बारिश से दिल्ली के कुछ हिस्से जलमग्न। भारी बर्फबारी के बाद गंगोत्री और यमुनोत्री नेशनल हाईवे जगह जगह पर बंद। और आइए अब जान लेते हैं दस जनवरी का क्या है इतिहास। सबसे पहले बात कर लेते हैं सन उन्नीस सौ चौसठ की। कलकत्ता में मुसलमानों और हिंदुओं के बीच लड़ाई हुई। सन उन्नीस सौ छियासठ में भारत और पाकिस्तान ने ताशकंद घोषणा शांति समझौते पर हस्ताक्षर किया। भारतीय चाय अठारह सौ उनतालीस में इंग्लैंड पहुंची। भारत सरकार ने सन उन्नीस सौ तिरसठ में स्वर्ण नियंत्रण योजना की शुरुआत की, जिसके तहत चौदह कैरेट से अधिक के गहनों पर पाबंदी लगा दी गई। पाकिस्तान में जेल में नौ महीने से अधिक समय तक कैद रहने के बाद उन्नीस सौ बहत्तर में शेख मुजीबुर रहमान राष्ट्रपति के रूप में स्वतंत्र राष्ट्र बने बांग्लादेश पहुंचे। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने दो हज़ार छह से दस जनवरी को प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। तो ये थी अब तक की बड़ी खबरें। आगे खबरों के लिए ऐसे ही देखते रहिए ThePhuljhari और साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।